हवन करने का पदार्थ भी ब्रह्मा है, आहुति देने वाला भी ब्रह्मा है। इस प्रकार जिसकी बुद्धि में सब कर्म ज्ञान में है, उसको ब्रह्मा प्राप्त होता है। कोई कर्मयोगी देवताओं की पूजा करते हैं और ज्ञान योगी ब्रह्म रूप अग्नि में यज्ञ रूप में हवन का परमात्मा का। कोई ऐसे जो अपनी इंद्रियों तथा कर्मों को स्वयं रूपी अग्नि में होम कर लेते हैं और कितने ही इंद्रिय रूप अग्नि इंद्रियों के रूप में शब्द आदि विषयों के होम देते हैं। कितने ही लोग इंद्रियों के सब कर्मों और प्राणों के कर्मों के आत्मज्ञान प्रज्वलित स्वरूप अग्नि में होम देते हैं। कोई तो द्रव्य यज्ञ करते हैं, कोई तप यज्ञ करते हैं, कोई योग यज्ञ, कोई स्वास्थ्य दे, कोई ज्ञान रूपी यज्ञ करते हैं और कोई प्राणायाम में तत्पर रहने वाले प्राणी योग योगी प्राण और अप, अपान वायु में प्राण को प्राण को रोकते हैं। प्राण वायु में अपमा अपा अपान वायु का लय करते हैं। कोई आहार को निरंतर कम करके प्राण को होमते हैं। वे यज्ञ वेता और यज्ञ से ही इनके सब पाप नष्ट हो जाते हैं। जो यज्ञ से यज्ञ में बचे हुए अमृत रूप अन्न को खाते हैं, सनातन ब्रह्मा को प्राप्त होते हैं। <clears throat> हे अर्जुन, जो यज्ञ नहीं करते हैं उनको ये लोक परलोक दोनों ही नहीं है। इस प्रकार से बहुत से यज्ञ वेद में विस्तार सहित वर्णित हैं। इनको सबको कर्म से उत्पन्न हुआ जानो। हे परंतप, द्रव्य में यज्ञ से ज्ञान यज्ञ उत्तम है। हे पार्थ, फल सहित सब कर्म ज्ञान के समाप्त हो जाते हैं। सो उस ज्ञान यज्ञ तत्ववर्षी तत्वदर्शी और ज्ञान योगी लोग तुमको उपदेश करेंगे, इसलिए तुम उनकी सेवा करना, उनको विनय पूर्वक प्रसन्न करके ज्ञान यज्ञ जानना। इस ज्ञान का लाभ प्राप्त करके तुमको ऐसा मोह फिर नहीं में होगा। इस ज्ञान से समस्त प्राणियों को तुम अपने मुझ में देखोगे। यदि सब प्राणियों से भी पाप करने वाले हो तो विज्ञान रूपी नौका से ही सब पाप रूपी समुद्र को पार कर जाओगे। हे अर्जुन, जिस प्रकार प्रज्वलित अग्नि लकड़ी को जलाकर भस्म कर देती है, वैसे ही ज्ञान रूपी अग्नि सब कर्मों और भस्म को डाल को भस्म कर डालती है। इस लोक में ज्ञान के समान पवित्र कुछ नहीं है। ये ब्रह्मा बहुत काल पर्यंत है, कर्मयोग है, ये से सिद्ध हुए हैं। पुरुषों को अपने आप ही प्राप्त होता है। जो श्रद्धावन जो श्रद्धावान पुरुष की इंद्रियों को जीतकर ब्रह्म ज्ञान को लगा रहता है, वह ज्ञान रूप ज्ञान को प्राप्त होता है और ज्ञान को पाकर अल्प समय शांति को पा जाता है। अज्ञानी श्रद्धा रहित जिनके मन में संदेह हैं, ऐसे पुरुष हैं जो वे नष्ट वे नष्ट हो जाते हैं। जिनके मन में संदेह रहता है उनको ये लोक परलोक और सुख कुछ भी प्राप्त नहीं होता। जिसने परमेश परमेश्वर आराधना और निष्काम कर्मयोग के आश्रय से कर्म बंधन त्याग दिए हैं, हे अर्जुन, इस आत्मज्ञानी पुरुष को कर्म नहीं बांधते। अतएव अज्ञान से उत्पन्न हुए चित्त इस संशय को ज्ञान रूपी तलवार से काटकर मेरे बताए हुए कर्मयोग को करने के लिए प्रस्तुत हो जाओ। इति श्रीमद्भगवद गीता सु गीता सुपनिषद सुब्रह्मा विद्या योग शास्त्र श्री कृष्ण अर्जुन संवादे आत्म संयम योगो नामे चतुर्थ अध्याय। चौथा अध्याय। श्री कृष्ण बोले, हे लक्ष्मी, जो पुरुष श्री गीता जी का पाठ करते हैं उनके स्पर्श मात्र से ही अधम देह छूट कर मुक्ति को प्राप्त होती है। लक्ष्मी जी ने पूछा, हे महाराज, क्या श्री गीता जी के पाठ करने वाले छू कर भी जीव मुक्त हुआ है? तब श्री भगवान ने कहा, हे लक्ष्मी, तुमको मुक्त हुए एक पुरातन कथा सुनाता हूँ। भगीरथी गंगा जी के तट पर एक काशीपुर नगर है। वहाँ एक वैष्णव गीता जी के चौथे अध्याय का पाठन किया करता था। एक दिन वह साधु वन में गया। वहाँ बेरियों के दो वृक्ष थे, उनकी बड़ी छाया थी। वह साधु वहाँ बैठ गया और बैठते बैठते ही उसको निद्रा आ गई। एक बेरी से उसके पांव लगे और दूसरे के साथ सर लग गया। वह दोनों बेरियां आपस में कांप कर पृथ्वी पर गिर पड़ी। उनके पत्ते सूख गए। परमेश्वर की इच्छा से वह दोनों बेरियां ब्राह्मण के घर पुत्रियां पैदा हुई। हे लक्ष्मी, बड़े उग्र प्राणों पुण्यों के करने के से मनुष्य की देह मिलती है, फिर भी ब्राह्मण के घर जन्म लेकर उन दोनों लड़कियों ने तपस्या आरंभ की। जब वे दोनों बड़ी हुई तब उनके माता पिता ने कहा, हे पुत्रियों, हम तुम्हारा विवाह करते हैं। तब उन दोनों ने माता पिता से कहा, तुम विवाह नहीं करेगी, हम विवाह नहीं करेंगी। उनको अपने पिछले जन्म की खबर थी, वह सुंदर जाति में जन्मी थी। उन्होंने कहा, हम हमारे मन में एक कामना है, हे परमेश्वर, वह पूरी करे तब बड़ी भली बात है। तो उनके मन में यही था कि वह साधु जिसके स्पर्श करने से हमारी अधम देह छूट कर ये देह मिली है, वह मिले तब बहुत भला है। इतना विचार कर दोनों लड़कियों ने माता पिता से तीर्थ यात्रा करने की आज्ञा मांगी। तब माता पिता ने तीर्थ यात्रा आज्ञा दी। तब वो दोनों दोनों कन्या ने माता पिता का चरण वंदना करके गमन किया। तीर्थ यात्रा करती करती वे बनारस पहुंची। वहां जाकर देखा कि तपस्वी बैठा है जिसकी कृपा से हम बेरी की देह से छूटी हैं। तब दोनों कन्याओं ने चरण वंदना करके विनय करी, हे संत जी, धन्य हो, हम आपने हमको कृतार्थ किया। तब तपस्वी ने कहा, तुम कौन हो? तुमको नहीं पहचानता। कन्याओं ने कहा, हम आपको पहचानती हैं, हम पिछले जन्म में बेरियों की योनि में थी। एक एक दिन वन में आए थे, तुमको बहुत धूप लगी थी, तब बेरियों की छाया तले आ बैठे। लंबासन होने से एक बेरी से आपके चरण लगे और दूसरी से सिर लगा सर लगा था। उसी समय हम बेरी की देह से मुक्त हुई, तुम्हारी कृपा से ही हमारी गति हुई है। श्री गीता जी के चौथे अध्याय का ऐसा महात्म्य है कि वह तब वह मन वचन कर्म से नित्य प्रति पाठ करने लगा। तब श्री नारायण जी ने कहा, हे लक्ष्मी, यह चौथे अध्याय का महात्म्य है जो तुम्हें सुनाया। पांचवा अध्याय। अर्जुन बोले, हे श्री कृष्ण, तुमने पहले कर्मों को त्याग करने को कहा, फिर कर्म की प्रशंसा करते हो। इन दोनों में जो अधिक हितकर है वह एक बात निश्चय करके बतलाओ। श्री कृष्ण बोले, कर्मों का त्याग और कर्मों का करना ये दोनों ही मोक्ष देने वाले हैं, परंतु इन दोनों में कर्म त्याग से कर्म योग हित कर जो किसी से द्वेष नहीं रखता, ना किसी से पदार्थ की इच्छा करता है, वह संन्यासी ऐसा पुरुष संसार बंधनों से मुक्त रहता है, छूट जाता है। सांख्य और योग को मूर्ख लोग ही पृथक पृथक कहते हैं, पंडित नहीं कहते हैं। जो इन दोनों में से एक भी अति अच्छी तरह स्थित हो जाता है उसको दोनों फल प्राप्त होते हैं। ज्ञानी योगियों को जो स्थान मिलता है वह कर्म योगियों को वह कर्म योगियों को प्राप्त होता है। ज्ञान योग व कर्म योग एक ही कर्म है, एक ही है। कर्म योग के कर्मयोग के बिना संन्यास का प्राप्त होना दुष्कर है और कर्म करने वाले मुनिजन को ब्रह्मा प्राप्त ब्रह्मा प्राप्त होने में विलंब नहीं लगता। कर्मयोग युक्त शुद्धि अंत कारण वाला मन तथा इंद्रियों को जीतने वाला संपूर्ण प्राणियों में अपनी आत्मा को देखने वाला कर्म करता हुआ भी कर्म फल से लिप्त नहीं होता। योग युक्त तत्ववेत्ता पुरुष देखते हैं कि सुनते हैं, स्पर्श करते हैं, सूंघते हैं, खाते हैं, चलते हैं, श्वास लेते हैं, तो भी मानते हैं कि मैं कुछ नहीं करता। वे बोलते हैं, त्यागते हैं, ग्रहण करते हैं, परंतु यही मानते हैं कि कुछ नहीं करता। मन और धारणा करते हैं। इंद्रियां अपने अपने विषयों में बरता बरतती हैं। जो प्राणी सब कर्मों में को ब्रह्मा अर्पण कर आसक्ति आसक्ति को त्याग करे कर्म करता है, वह पाप से लिप्त नहीं होता। जैसे कमल पत्र जल नहीं ठहरता, योगी जन शरीर से, मन से, बुद्धि तथा इंद्रियों को आसक्त से होकर रहित होकर आत्मा शुद्धि के निर्मित कर्म करते हैं। योग पुरुष पुरुष कर्म फल त्याग कर मोक्ष रूप शांति का लाभ करता है और जो योग रहित वह कर्म की इच्छा के बंधन में पड़ जाता है। सब कार्यों कार्यों को मन से त्याग कर त्याग करके प्राणी इस मन द्वारा इंद्रियों के देह रूपी पूरी में कुछ नहीं कुछ करता और ना ही करता हुआ आनंद पूर्वक रहता है। हे परमेश्वर, किसी कर्म में प्रवृत्त नहीं करता, कर्म और कर्म फल को उत्पन्न नहीं करता, ये सब प्रवृत्ति द्वारा होते रहते हैं। परमेश्वर किसी से किसी के पुण्य तथा पाप को नहीं लेता। ज्ञान जो अज्ञान से आच्छादित है उससे जीव मोह को प्राप्त होते हैं, परंतु आत्मज्ञान के द्वारा जिनका अज्ञान नष्ट हो गया उन वह आत्मज्ञान परमेश्वर के रूप को ऐसा भाषित करता है जिस प्रकार सूर्य संपूर्ण को संपूर्ण संसार को प्रकाशित कर देता है, उसी प्रकार परमात्मा में जिसकी बुद्धि स्थिर है उसी में मन लगाते हैं, उसी में निष्ठा रखते हैं और जो सदा उसी के ध्याय, उसी के ध्यान में लगे रहते हैं, ज्ञान द्वारा जिनके सब पाप नष्ट हो गए हैं, वे इस संसार में जन्मते नहीं। विद्या और विनय संपन्न ब्राह्मण में, गाय गाय में कुत, गाय में कुत्ता में और चंडाल पंडित जन तथा दृष्टि समान रहते हैं। जिनके मन में इस तरह की समानता उत्पन्न हो गई है, उन्होंने इस लोक जन्म मरण रूपी संसार को जीत लिया है, क्योंकि ब्रह्मा निर्दोष और सर्वत्र समान है, इसलिए वे ब्रह्मा को प्राप्त हो जाते हैं। जो प्रिय पदार्थ को पाकर प्रसन्न और अप्रिय को पाकर खिन्न नहीं होते, ऐसे स्थिर बुद्धि वाले मोहरहित ब्रह्मवेता को ब्रह्मा स्थिर जानो। बाहरी पदार्थों में जो चित्त को आसक्त नहीं होते, वही आत्म सुख का अनुभव करते हैं और ब्रह्मा के अंत कारण को मिला अक्षय सुख मोक्ष तथा प्राप्त करता है। जो ये इंद्रियों को स्पर्श से उत्पन्न होने वाले भोग वस्तुतः दुखदायी हैं, उनका आदि भी और अंत भी कंत्य ज्ञानी लोग ऐसे भक्तों में रत नहीं होते। शरीर छूटने के पहले जो मनुष्य काम, क्रोध और के वेग को सहन करने के असमर्थ होता है, वही योगी सच्चा सुखी है। जो योगी संसार, योगी आत्म सुख से सुखी अंतरात्मा के आनंद से आनंदित और अंतर ज्योति ही प्रकाशित है, वह ब्रह्म रूप होकर बड़ा निर्वाण मोक्ष को प्राप्त होता है, जिसके नष्ट हो गए हैं, कर्म कुबुद्धि दूर हो गई है, मन को जिन्होंने वश में कर लिया है, जीवन मात्र को हित चाहते हैं, ऐसे योगी ब्रह्मा निर्वाण प्राप्त होता है। काम तथा क्रोध जिनमें नहीं है, वह मन के वेग को जिसने रोक लिया है, ऐसे आत्मज्ञान योगियों को ब्रह्मा निर्वाण सहज ही प्राप्त होता है। ब्रह्म बाहरी बता बाहरी पदार्थ के सहयोग के अलग अलग रहकर भौहों के बीच में दृष्टि लगाकर नासिका के भीतर चलने वाले प्राण अपवान अपान वायु को सम करके इंद्रियाँ, मन और बुद्धि को वश में करके इच्छा, भय तथा क्रोध को त्याग, मोक्ष इच्छा करने वाले योगी जीवन मुक्त हैं, जो मुझको सब ज्ञान यज्ञों और तपों भोक्ता संपूर्ण लोकों का स्वामी और सब प्राणियों को मित्र जानते हैं, उन्हीं को शांति प्राप्त होती है। इति श्रीमद् Bhagwat Gita गीता सुपनिष्ठ सुब्रह्मा विद्या योग शास्त्रे श्री कृष्ण संवाद संन्यास योगो नाम पांचवो अध्याय। पांचवा अध्याय। श्री भगवान जी बोले, श्री कृष्ण भगवान जी बोले, हे लक्ष्मी, पांचवें अध्याय का माहात्म्य सुनो। एक पिंगल नाम का ब्राह्मण अपने धर्म से भ्रष्ट हुआ, कुसंग में बैठ मच्छी मांस खावे, मदिरा पान करे, जुआ खेले। देवयोग से वह पिंगल एक राजा के यहाँ नौकर हो गया। राजा के पास लोगों की चुगलियाँ किया करे।
जब बहुत दिन बीते तो वह धनवंत हो गया। उसने अपना विवाह कर लिया, परंतु परंतु स्त्री व्यभिचारिणी आई। वह स्त्री को मारता। उस स्त्री ने दुखी होकर अपने पति को विष दे दिया। ब्राह्मण वह ब्राह्मण मर गया। उस ब्राह्मण ने गिद्ध का जन्म पाया। कुछ काल पीछे वह स्त्री भी मर गई तो उसने तोते का जन्म पाया। तब वह एक तोते की स्त्री हुई और एक दिन तोती ने तोते से पूछा, हे तोते, तूने तोते का जन्म क्यों पाया है? तोता बोला, हे तोती, मैं अपने पिछले जन्म की कथा सुनाता हूँ। मैं पिछले जन्म में ब्राह्मण था, अपने गुरु की बात नहीं मानता था। मुझको गुरु जी ने श्राप दिया, कहा तू तोते का जन्म पावे, इस कारण तोते का जन्म पाया। अब तू किस कारण तोती हुई? उसने कहा, मैं पिछले जन्म में ब्राह्मणी थी। एक दिन मैंने अपने पति को विष दे दिया और वह मर गया। तोते ने कहा, तू बुरी है जिसने अपने पति को विष दे दिया। एक दिन वह तोती वन में बैठी थी, वहाँ गिद्ध आया। तोती ने तोती को उस गिद्ध ने पहचाना और वह गिद्ध तोती को मारने चला। आगे आगे तोती, पीछे पीछे गिद्ध। जाते जाते तोती एक शमशान भूमि में थक कर गिर पड़ी। वहाँ एक साधु का दाह संस्कार हुआ था। साधु की खोपड़ी वर्षा के जल के साथ भरी हुई थी, पड़ी थी। वह उसमें गिरी तो इतने में गिद्ध आया और तोती को मारने लगा। उसने गिद्ध उसने खोपड़ी के जल के साथ उसकी देह धोई धोई गई और दोनों आपस में लड़ते लड़ते मर गए और अधम देह से छूटकर देवी देह पाई और विमान आए जिन पर बैठकर वह दोनों बैकुंठ गए। वह खोपड़ी एक सा, ऐसे साधु की थी जो श्री गीता जी के पांचवें अध्याय का पाठ करता था। वह परम पवित्र था। उसके जल से दोनों पवित्र हो गए। जो प्राणी श्री गंगा जी का स्नान करके श्री गीता जी का पाठ करते हैं, वैकुंठ को जाते हैं। श्री भगवान जी बोले, छठा अध्याय। हे अर्जुन, जिसकी कर्म फल में आसक्ति नहीं है और कर्मों को करता है, वह संन्यासी और योगी और, और जिसने हवन आदि लौकिक कर्म छोड़ दिए हैं, वह योगी नहीं है। हे अर्जुन, जिसको संन्यासी कहते हैं उसी को कर्म योगी जानो, क्योंकि संकल्पों को का त्याग किए बिना कोई योगी नहीं हो सकता। जो मुनि योग प्राप्त प्राप्ति की इच्छा रखते हैं उनके लिए उनका साधन कर्म है और उनके योगी होने पर उनका ज्ञान पूर्ण होने का साधन उनके चित्त का समाधान है। जब मनुष्य विषय कर्मों के आसक्ति से छूट गया और वासनाओं को उसने त्याग दिया, उसी समय वह योगारूढ़ कहा जाता है। जिसने मन स्वाधीन कर लिया वह अपना हितकारी और जिसने विवेक का त्याग किया है वह स्वयं ही अपना शत्रु है। मन को जीतने वाले शांत स्वभाव मनुष्य की आत्मा शीत उष्ण और दुख मान अपमान होने से पर भी अत्यंत स्थिर रहती है। जिससे जिसने ज्ञान विज्ञान से अंतःकरण को तृप्त कर लिया है वो निर्विकार हो गया है तथा उसने जिसने अपनी इंद्रियों को वश में कर लिया है, जो मिट्टी पत्थर और सोने की एक सा समझता है, एक जैसा दोनों को समझता है, वह योगी कहलाता है। सर सहृदय, मित्र, शत्रु, उदासीन, दोषी, द्वेषी, मध्यस्थ, द्वेष करने योग्य बंधु वर्ग और पापी, इन सब में जो समान दृष्टि रखता है वही श्रेष्ठ है। योगी पुरुष मन और आत्मा को अपने वश में करके वासनाओं को समस्त प्रपंचों को त्याग कर एकांत स्थान में पहले कुश उसके ऊपर मृगादिगों का चरम और उसके ऊपर वस्त्र बिछावे। स्थान न तो बहुत ऊंचा हो न बहुत नीचा हो, उसी पर मन एकाग्र करके चित्त और इंद्रियों को रोक कर बैठना चाहिए। आत्मशुद्धि के लिए योग करना चाहिए। शरीर का मस्तक और गर्दन को सम करके अचल होकर स्थिर होवे। अपनी नाक के अग्र भाव को देखता हुआ सब दिशाओं से अपनी दृष्टि हटाए हटाए रहे। भय रहित होकर शांत चित्त से ब्रह्म ब्रह्मचर्य व्रत का पालन कर अपने मन को रोककर मुझ में ही लीन हो मन के को योग में लगावे। इस प्रकार मन को वश में करने वाले योगी को निरंतर योगाभ्यास करते रहना चाहिए। मुझमें रहने वाली अंत में निर्वाण पद अर्थात मेरे स्वरूप में लीन करने वाली शांति प्राप्त होती है। हे अर्जुन, जो अधिक भोजन खाता है या अनेक दिन उपवास करता है, जो बहुत सोता है या जागता रहता है, उसको योग प्राप्त नहीं होता। जो उपयुक्त आहार और विहार करता है तथा कर्मों का योग करता है, कर्म के योग रीति पालन करता है तथा यथा समय सोता है, जागता है, योग ऐसे पुरुष का दुख मिटा देते हैं। तब संयम को प्राप्त हुआ चित्त अपनी आत्मा से ही में ही स्थिर हो जाता है, सब कामनाओं से निवृत्त हो जाता है, तभी योगी मोक्ष पद जाता है। जिस प्रकार योगी अपने चित्त को निश्चल रखकर उसका संयम करता है, अंतःकरण समाधि करता है। जिस जिस अवस्था में योग योग अभ्यास के कारण चित्त का वेग रुककर विषयों में पृथक होने लगता है और जब शुद्ध अंतःकरण से आत्मा को ही देखकर आत्मा में ही संतुष्ट होता है, जिस अवस्था में वह अत्यंत सुख है जो इंद्रियों द्वारा जाना नहीं जा सकता, वरन केवल बुद्धि से जाना जाता है, अनुभव करता है और वह योगी आत्मरूप स्वरूप में स्थित हो और विचलित न हो, जिस अवस्था को पाकर और कोई बड़ा भारी दुख उसे चलायमान नहीं कर सकता, इस अवस्था को दुख रूप संसार के संयोग से रहित तथा जिसका नाम के योग है, इसे योग निर्विकल्प चित्त से निश्चय करके ही करना चाहिए। संकल्प से उत्पन्न होने वाले समस्त कामनाओं को त्याग कर और मन में सकल इंद्रियों को चारों ओर से रोककर धैर्य से के साथ बुद्धि अपने अधीन करे, धीरे विषयों से दूर हटे, भली भांति मन को आत्मा में स्थिर करके किसी पदार्थ की चिंता न करे। वह चंचल और अस्थिर मन जिधर जिधर जाए उधर उधर इसको हटाए हटाकर आत्मा को वश में करना चाहिए। इस प्रकार शांति और चित्त रोज गुण रजोगुण तथा रहित निष्पाप ब्रह्म स्वरूप योगी को उत्तम सुख प्राप्त होता है। इस रीति के निरंतर योगाभ्यास करने वाला योगी समस्त पापों से छूटकर सहज ही उस परम सुख को पा लेता है जो ब्रह्मा के सहयोग से प्राप्त होता है। जिसका मन योग में स्थिर हो गया, उसकी दृष्टि भी सर्वत्र समान हो गई है। वह सब प्राणियों में अपने अप, अपनों अपने और अपने को और अपने मन को सब प्राणियों को देखता है। जो सब मुझको मुझमें सबको देखता है उसमें अलग अलग नहीं हूँ, मुझमें वह अलग नहीं है। जो अब वेद भाव से रहता है वह सब प्राणियों के में स्थिर मेरा मनन करता है। वह योगी चाहे जिस अवस्था में रहे मुझमें मिलता है। हे अर्जुन, जो प्राणी जो प्राणियों सब प्राणियों के दुख सुख को अपने दुख सुख के समान समझता है और सबको समान भाव से देखता है, वही श्रेष्ठ योगी है। अर्जुन <clears throat> ने कहा, हे मधुसूदन, अपने जो ये योग सिखाया वह नाम योग विकल्प होने से मधुसूदन, आपने जो योग सिखाया कि सबको अपने समान देखे, सो मन चंचल होने के कारण उसकी दृढ़ स्थिति स्थिति अपने में नहीं देखता। श्री कृष्ण मन बड़ा ही हठी और पराक्रमी और दृढ़ है। इसको अधीन रख, रखना तो मुझे वायु को बांध रखने के समान प्रतीत होता है। श्री कृष्ण ने कहा, भगवान श्री कृष्ण भगवान ने कहा, हे महाबाहो, इसमें संदेह नहीं है कि मन अति चंचल है और इसे वश में करना बड़ा कठिन है। फिर भी हे अर्जुन, अभ्यास और वैराग्य इसे अधीन किया जा सकता है, क्योंकि जिसका मन वश नहीं किया जा सकता, जिसका मन वश में नहीं, उसको योग अत्यंत दुर्बल है। ऐसा मत है कि परंतु मन को वश में करने वाले प्रयत्न कर, करते रहने से के उपाय द्वारा इस योग को प्राप्त कर सकते हैं। अर्जुन ने कहा, हे श्री कृष्ण, जिसमें श्रद्धा तो है पर जो योग प्राप्त करने में असफल नहीं हुआ, जिसका चित्त योग से विचलित हो, वह योग सिद्ध नहीं हो पाने के किसी भी गति को पहुंच नहीं सकता। <clears throat> हे महाबाहु, जिसका पहला अध्याय पहला आश्रय भी गया और ब्रह्मा प्राप्ति भी नहीं हुई, वह दोनों ओर से भ्रष्ट होकर विच्छिन्न मेघ के समान नष्ट हो नहीं जाता। एक श्री कृष्ण, मेरा ये संदेह आपको ही दूर करना पड़ेगा। इसको इसको दूर करने वाला आपके अतिरिक्त कोई नहीं है। हे श्री कृष्ण भगवान बोले, हे तात, हे पार्थ, उसका यहाँ नाश नहीं होगा और परलोक में भी नाश नहीं होगा, परलोक में भी नहीं होगा, क्योंकि उत्तम कार्य करने वाला मनुष्य बहुत ही दिनों के तक पुण्य वानों को प्राप्त होने वाले लोगों से वास करता है और वहाँ से वो फिर किसी पवित्र और धनवान के घर में जाकर जन्मता है अथवा बुद्धिमान योगियों के कुल में ही जन्म पाता है। इस प्रकार का जन्म पाना भी इस लोक में बड़ा दुर्लभ है। बड़े श्रम और यत्न से जो उद्योगाभ्यास करता है वह पापों से युद्ध शुद्ध होकर अनेक जन्मों बड़े बड़े तपस्वियों से योगी श्रेष्ठ है, ज्ञानियों से भी योगी श्रेष्ठ है। इसलिए हे अर्जुन, तुम योगी बनो, केवल मुझ में ही मन लगाकर मेरी प्राप्ति के लिए जो मेरा भजन करता है उसको समस्त योगियों के मध्य मैंने अत्यंत श्रेष्ठ माना है। इति श्री मद्भगवद गीता गीता सुपनिषद ब्रह्मा विद्या योग शास्त्र श्री कृष्ण अर्जुन संवादे आत्म संयम योग नाम छठा अध्याय।
मीरा मैं एक रोटी लकड़ुआ देनी
छठा अध्याय। श्री भगवान जी बोले, हे लक्ष्मी, छठे अध्याय का महात्म्य सुनो। गोदावरी नदी के किनारे एक नगर था। वहाँ एक जनश्रुति नाम एक राजा बड़ा धर्मज्ञ था। एक दिन उस नगर में हंस उड़ते उड़ते आ निकले। उनमें से एक बैठते उतावला हो गया, उड़ गया। तब उसने नगर में पंडितों ने कहा, हे हंस, तू ऐसा उतावला क्यों उड़ रहा है? क्या तू राजा जनश्रुति से भी पहले ही स्वर्ग को जाना चाहता है? तब उसने तब उन पक्षियों में जो सरदार था उसने कहा, इस राजा से बढ़कर भी एक रैक्व मुनि श्रेष्ठ है, वह वैकुंठ का अधिकारी होगा। वैकुंठ लोक स्वर्ग में से भी ऊंचा है। तब राजा के मन विचार आया कि मेरा मेरे से उसका पुण्य बड़ा होगा जिसकी ये हंसस्तुति करते हैं। ये विचार करके राजा ने कहा कि चलकर उसके दर्शन करने चाहिए। राजा ने
मम्मी सेब खाना?
सारथी से रथ मंगवाकर उस पर बैठकर वो प्रथम बनारस श्री काशी जी में जाकर गंगा स्नान कर ब्राह्मणों को दान दिया और शिवजी महाराज के दर्शन किए। शिव जी महाराज के दर्शन किए। फिर लोगों से पूछा, यहाँ कोई रैक्व मुनि रहते हैं? लोगों ने कहा, नहीं। फिर राजा ने उत्तर दिया, दिशा को जाकर बद्री नारायण को परसा, वहाँ से राजा का रथ चला नहीं। तब राजा ने कहा, मैंने पृथ्वी की परिक्रमा की है, परंतु किसी स्थान पर रथ नहीं अटका है। यहाँ ऐसा कोई पुण्य आत्मा रहा है जिसके तेज से ये मेरा रथ नहीं चलता। तब राजा रथ से उतरकर आगे चला तो देखा कि पर्वत कंदरा में एक मुनि बैठा था जिसका तेज बहुत प्रकाश हो रहा था, जैसे सूर्य की किरणों का होती है। तब राजा ने देखते ही कहा, रैको ये रैक्व मुनि होंगे। राजा ने दंडवत चरण वंदना करी और हाथ जोड़कर स्तुति करी। तब रैक्व मुनि ने राजा का आदर किया और कहा, हे पृथ्वीराज, तू चारों धाम की प्रश्नहारा धर्म की साधना हारा है, तू पुण्य आत्मा है। तब राजा ने मुनि से कहा कि आपका तेज ऐसा करके किसके बल से है? तब मुनि ने कहा, हे राजन, मैं नित्य प्रति <clears throat> मैं नित्य प्रति गीता जी के छठे अध्याय का पाठ करता हूँ। इस कंदरा में उस उसका प्रकाश है। यह सुंदर सुनकर राजा ने अपने पुत्र को बुल, बुलाकर कहा, हे पुत्र, आज मैं आज से तू राज्य कर, मैं तीर्थों को जाता हूँ। इतना कहकर राजा ने राज्य त्याग दिया। यत्नपूर्वक कर महात्मा रैकव से गीता जी के छठे अध्याय का अभ्यास किया। एक दिन प्राणायाम करके दोनों ने देह त्याग दी। तब स्वर्ग से विमान आया जिस पर बैठकर वह वैकुंठ को गए। सातवां अध्याय। श्री कृष्ण भगवान बोले, हे पार्थ, मुझमें मन लगा करके ही आश्रय होकर योगाभ्यास करते हुए तुम्हें मेरे स्वरूप का संशय रहित पूर्ण ज्ञान होगा। सो सुनो, वह पूर्ण ज्ञान मैं तुम्हें सुनाता हूँ, जिसके जानने से तुमको इस लोक और कुछ जानना शेष न होगा रहेगा। शास्त्र मनुष्यों में से कोई एक सिद्धि प्राप्ति के लिए यत्न करता है। ये यत्न उन यत्न करने वाले सिद्धों में से कोई ही मुझे ठीक से जान पाता है। पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु, आकाश, मुनि, बुद्धि और अहंकार, ये आठ प्रकार के ही मेरे प्रकृति माया है। प्रकृति को अपरा चेतन जड़ कहते हैं। हे महाबाहो, इससे दूसरी प्रकृति चेतना है जिसने संपूर्ण जगत धारण किया है। इन्हीं दोनों प्रकृतियों से सब प्राणी मात्र उत्पन्न हुए। ऐसा जानो कि ये प्रकृतियाँ हमसे ही उत्पन्न हुई हैं। इस प्रकार जगत की उत्पत्ति और प्रलय का कारण भी मैं ही हूँ। हे धनंजय, धागों में जिस प्रकार मणि पिरोई जाती है, उसी भांति ये संसार मुझमें ही गुथा हुआ है, मुझसे परे और कुछ भी नहीं है। हे कुंती पुत्र, जल में रस ही मैं ही हूँ, चंद्रमा और सूर्य प्रभा मैं भी हूँ, सब वेदों में प्रणव मैं ही हूँ, आकाश शब्द तथा पुरुषों में पुरुषोत्तम भी मैं ही हूँ। हे अर्जुन, पृथ्वी में जो सुगंध है तथा अग्नि में जो तेज है वो भी मैं ही हूँ। वो संपूर्ण प्राणियों में सनातन बीज रूप मुझको ही जानना, बुद्धिमानों में बुद्धि रूप तेजस्वियों में तेज भी मैं ही हूँ। हे अर्जुन, काम और रोग रहित बलवान पुरुषों में बल भी मैं ही हूँ, विरुद्ध न जानने वाला कर्म भी मैं ही हूँ। जितने सात्विक राजस तामस पदार्थ सब मुझ में ही मैं उत्पन्न हुए हैं, परंतु उनमें नहीं रहता हूँ, ये सब मुझमें है। तत्व सत्व रज तम इन गुणों तीनों गुणों के प्रभाव से सारा संसार मोहित रहता है। इस कारण ये सत्व रज तम इन सत्व रज तम इन तीनों गुणों के प्रभाव से सारा संसार मोहित रहता है। इस कारण ये इससे परे है, मुझे अवयव परमात्मा को नहीं जानता। मेरी ये गुणमयी और दिव्य माया अत्यंत दुष्कर है। जो मुझको अन्य भाव से भेजते हैं, भजते हैं, वे इस माया के पार कर जाते हैं। जो पापी मूढ़ नराधम माया से ने जिनका ज्ञान हर लिया, आसुरी भाव ग्रहण किए हुए हैं, मुझको नहीं पाते। हे भारत श्रेष्ठ अर्जुन, चार प्रकार के जीव मुझको भजते हैं, दुखी या जिज्ञासु, ऐश्वर्य की कामना करने वाले और ज्ञानी, जिस जिनमें मुझमें सदा एकाग्र चित्त और केवल भरी केवल मेरी भक्ति करने वाले ज्ञानी पुरुष श्रेष्ठ लगते हैं, क्योंकि मैं ज्ञानी को अत्यंत प्रिय हूँ और वह मुझको प्रिय है। तथापि ज्ञानी तो मेरी ही मेरी आत्मा ही है, क्योंकि वह मुझ पर मन लगाकर मुझको सर्वोत्तम गति मान मेरा ही आश्रय ग्रहण करता है। अनेक जन्म के अंतर अज्ञानी मुझ में पा लेते हैं।